Jawahar Lal Nehru विश्वविद्यालय में कुछ दिन पहले यहाँ पे एक कार्यक्रम होता है जिसमें मशहूर सूफी गायक Hans Raj Hans ने एक विवादित बयान दिया। उन्होंने कहा क्यों न JNU का नाम बदल के या MNU का, हालांकि MNU का फुल फॉर्म क्या होगा ये उन्होंने स्पष्ट नहीं किया। इस वक्त हम जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में खड़े हैं, स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज में। उनसे हम जानेंगे कि जिस प्रकार से ये JNU के अंदर स्टेटमेंट दिया गया था, क्या कुछ उन लोगों का कहना है। आप लोग बताइए क्या नाम है आपका, और जिस प्रकार से Hans Raj Hans यहाँ पे आए कार्यक्रम में उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया कि JNU का नाम क्यों ना MNU कर दिया जाए, तो आप लोग क्या इस पे आप लोगों के क्या विचार हैं?
जी, मेरा नाम राम, मेरा नाम राम प्रकाश है, मैं राजस्थान से आता हूँ। यहाँ मैं बीए जर्मन स्टडीज़ का छात्र हूँ। तो Hans Raj Hans जी एबीपी द्वारा बुलाया गया एक प्रोग्राम में आए थे और उन्होंने जो मोदी जी का सपोर्ट करते हुए बात कही, उनमें सबसे विवादास्पद बात यह कही कि इसका नाम बदल के ये कर दें, जो कि देश में एक ट्रेंड सा चल रहा है, जैसे हर सिटी का, हर जगह का, हर चीज़ का नाम बदल दे रहे हैं। इससे ठीक है इनका प्रचार हो जाएगा, क्रेडिट नहीं ले सकते। ये जो चीज़ जिसने की है, जैसे ये कांग्रेस की जैसी है, इसका नाम कभी भी कोई भी नहीं बदल सकता, ठीक है। और दूसरी बात कहना मैं ये चाहूँगा कि ये जो भावनाओं के साथ खेल रहे हैं, ये राजनीति भावनाओं की कर रहे हैं, इमोशन की राजनीति कर रहे हैं, ये जो
वो नहीं होनी चाहिए आपको कहना। जी बिल्कुल, जिस प्रकार से JNU फेमस है, यहाँ पे अच्छी पढ़ाई के लिए देश की टॉप यूनिवर्सिटी है और यहाँ पे जो लोग हैं वो काफ़ी दूर दराज से, आप बताइए Hans Raj Hans यहाँ पे आते हैं, एक स्टेटमेंट देते हैं कि JNU को MNU कर देना चाहिए, हालांकि MNU का क्या फुल फॉर्म होगा वो इन्होंने स्पष्ट नहीं किया। क्या सोचती है आप, उनके स्टेटमेंट सुनने के बाद आपके मन में क्या आया?
एक तो एक बहुत बड़ा डाइकॉटमी है कि एक साइड में जो है देश भर में नैरेटिव चलाते हैं कि JNU में एंटी नेशनल्स पढ़ते हैं, JNU टैक्स पेयर्स का पैसा खाता है, JNU में पढ़ाई कुछ नहीं होता, लोग पाँच पाँच साल तक बस मस्ती कर रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, सेक्स कर रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, और एक तरफ उन्हीं के लोग आके बोलते हैं इसको मोदी नरेंद्र यूनिवर्सिटी कर देना चाहिए। अब मोदी नरेंद्र ही बोलूँगी क्योंकि मोदी नेहरू यूनिवर्सिटी तो हो नहीं सकता है, MNU का फुल फॉर्म अब क्या ही हो सकता है, मोदी नरेंद्र ही होगा। अब वो आके जब ये बोल रहे हैं तो किस बात से बोल रहे हैं? क्या मोदी जी ये इस चीज़ से अग्री कर पाएंगे कि एक एंटी नेशनल यूनिवर्सिटी का नाम उन पे पड़ जाए कि वो, या ये एक विंडो है कि हम देख सके कि वो JNU के साथ क्या करना चाहते हैं। पहले JNU में जीएस कैश हटा देते हैं, फिर प्रोफेसर जिन पे सेक्सुअल हरासमेंट का चार्ज आता है उनको क्लीन चिट दे देता है उनका पपेट बॉडी आईसीसी आके, और फिर वो पूरे कैंपस में घूम रहे हैं। तो क्या इसी टाइप का यूनिवर्सिटी दिखाना चाहता है कि जिसका अप टू 83 का मॉडल नहीं रखेंगे, हीफा लोन लेंगे, हम पैसा बढ़ाएंगे, लाइब्रेरी का फंड कट करेंगे, लोगों को पढ़ने नहीं देंगे, रीडिंग रूम्स बंद करेंगे, लोगों को पढ़ने नहीं देंगे, हॉस्टल नहीं बना रहे हैं, लोग पढ़ ना पाए। मतलब बेसिकली एक अच्छा खासा बिजनेस प्लान जो यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है कि अच्छे से पहले हीफा लोन लिया जाएगा, बच्चों का फीस बढ़ा दिया जाएगा, एजुकेशन को कमोडिटी बना देते हैं, जो वही लोग पढ़ पाएगा जो पैसा दे रहा है। आप जिनके पास
तो JNU की हम आपको बता दें, JNU की फ़ीस इतनी कम है कि यहाँ गरीब से गरीब बच्चा भी पढ़ सकता है और देश की टॉप यूनिवर्सिटी है और लोगों का सपना होता है JNU में पढ़ना। और भी कई सारे स्टूडेंट हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे। अब बताइए, हंसराज हंस का बयान है JNU को MNU कर देना चाहिए या MNU कर देना चाहिए, उन्होंने हालांकि स्पष्ट नहीं किया MNU का फुल फॉर्म क्या होगा। आपको क्या मन में विचार आया जब उन्होंने आपकी बात, आपने उनकी बात सुनी तो?
देखिए, बहुत एक विचित्र बात है कि कहा कि नरेंद्र मोदी के नाम पे होना चाहिए, पर बोला कि MNU, MNU देखे बराबर अजीब अजीब टाइप का कि क्या मोतीलाल नेहरू का बात कर रहे हैं, मोदी नेशनल यूनिवर्सिटी बोल रहे हैं या मरेंद्र नदी यूनिवर्सिटी बोल रहे हैं, करना क्या चाहते हैं भाई? तो ये जो है इन लोग का क्लैरिटी इस मामले में वो दिखा कि नहीं है। और हंसराज हंस जी ने जो टिप्पणी दी, भले ही बोलते बोलते उनके मुंह से निकल गया, पर ये सरकार का एक रवायत रहा है। आप देखिए, इलाहाबाद को प्रयागराज करके, मुगल सराय को दीनदयाल, पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन बना के, ये अलग अलग तरीके से कुछ जहाँ पे कोई चीज़ ठीक की जा सकती है, मूलभूत मुद्दों पे जहाँ पे बात की जा सकती है, उनको सुधारा जा सकता है, वो करने के बजाय नाम बदल के अपना एक क्रेडिट लेना, बताना कि हमने कुछ किया है, ये करने का एक इस सरकार का एक मतलब रवायत रही है। और
जवाहरलाल नेहरू का इतना बड़ा नाम है, आपको लगता है कि उनका नाम हटाकर Jawahar Lal Nehru University में कोई और नाम यहाँ पे स्थापित किया जा सकता है?
देखिए, वैसे तो नहीं किया जा सकता है, क्योंकि Jawahar Lal Nehru University बनी है, उसका एक नाम है, और ये सरकार का एक हम देखे हैं किस तरीके से जो इतिहास में हुआ उसको मिटाने की एक कोशिश इन लोगों ने बार बार की है। जहाँ पे अभी हाल फिलहाल में ही आप देख लीजिए किस तरीके से इतिहास को उठा के एक मुद्दा आपको बता दूँ, तीन सौ सत्तर पे उन्होंने जैसे कहा कि सरदार पटेल इसके खिलाफ थे, बाबा साहब आम्बेडकर इसके खिलाफ थे, जबकि इसका कहीं रेफरेंस हमको मिलता नहीं है। इतिहास बदलने का एक कोशिश इनका कहीं ना कहीं है। कल को जाके ये Jawahar Lal Nehru University का नाम अब मोदी नेशनल यूनिवर्सिटी करे, सावरकर नेशनल यूनिवर्सिटी करे या गोडसे नेशनल यूनिवर्सिटी करे, इनके मन में कुछ भी आ सकता है, उस तरीके से इतिहास ही बदल सकते हैं।
जी बिल्कुल, जवाहरलाल नेहरू का बहुत बड़ा नाम है, पूरे अंतर्राष्ट्रीय जगत में उनकी ख्याति है। लेकिन क्या आपको लगता है कि जिस प्रकार से बीजेपी सांसद और मशहूर सूफी गायक हंसराज हंस ने यहाँ पे आके स्टेटमेंट दिया, तो उनके स्टेटमेंट को इतनी गंभीरता से लिया जाना चाहिए?
हमें लगता है कि जैसे कि इस बात पर बहस होने के बजाय अगर मीडिया इस चीज़ पर बहस करे कि, कि जैसे JNU है, आज 2020 में जैसा कि सरकारी रिपोर्ट्स के अनुसार करीब 1500 यूनिवर्सिटी की ज़रूरत है, तो हम चाहते हैं कि देश में 1500 JNU बन जाए, जिससे इतनी बढ़ती हुई आबादी को कम से कम पढ़ाई लिखाई का मौका मिले। लेकिन अगर इस यूनिवर्सिटी को ही बर्बाद कर दिया जाएगा तो उसका कोई वैल्यू नहीं रह जाता है। तो हमारी हम हम आपके माध्यम से केवल इतना ही कहना चाहते हैं कि 1500 यूनिवर्सिटी बनवा दो और जो नाम रखना है वो रख लो।
JNU का नाम JNU ही रहने दो। जी बिल्कुल, आप बताइए, JNU इतनी सस्ती यूनिवर्सिटी है कि देश भर के तमाम सारे गरीब बच्चे यहाँ आके पढ़ सकते हैं। लोगों का सपना होता है कि वो जाके JNU में पढ़े। आप लोग जब ऐसे स्टेटमेंट्स अपने कैंपस के अंदर सुनते हैं तो क्या कुछ आपके विचार आता है?
जहाँ तक मेरा मानना है कि जैसे अभी एक सांसद, दिल्ली के ही सांसद यहाँ पर आके जवाहरलाल नेहरू JNU को बदल के MNU कह रहे हैं। हम, हमारा एक ही अपील है कि ठीक है, आप दूसरी यूनिवर्सिटी बनाइए, जैसा कि अभी एक साथी ने बोला कि दूसरी यूनिवर्सिटी बनाइए, नाम जो आपको बदलना है बदलिए, चाहे चाहे किसी के जो इनके विचारधारा को मानने वाले लोग हैं ना, आप बदलिए, एटलीस्ट नई यूनिवर्सिटी आएगी तो लोग पढ़ेंगे, तो नए विद्यार्थी तो आएंगे। और जब और एक बात यह है कि JNU ये जवाहरलाल नेहरू जी के नाम से है, वो एक सोशलिस्ट थे, वो हर विचारधारा को समाहित करने वाले नेता थे। और जवाहर JNU को बनाने में इंदिरा गांधी की एक सोच रही है कि पूरे यूनिवर्सिटी को एक यूनिवर्सिटी लीड करेगा और ब्रेन यहाँ पर रहेगा। तो जैसा कि यहाँ देख रहे हैं, सरकार ब्रेन पे अटैक कर रही है कि उनके खिलाफ कोई बोले ना, ना उनके खिलाफ कोई आगे आए, ऐसे लोगों को दबाया जा रहा है। और हम चाहते हैं कि हाँ, JNU का इंफ्रास्ट्रक्चर आप बढ़ाइए, नाम से क्या, आपको नाम में ही प्रॉब्लम है।
बिल्कुल, नाम से क्या, नाम में बहुत प्रॉब्लम है। इनका कहना है कि JNU को जो है और भी कई सारी JNU को जैसे कई और सारी यूनिवर्सिटी बनानी चाहिए। JNU में मत भिन्नता भी बहुत है, तमाम सारे संगठन की जो है लड़ाई यहाँ पे देखने को अमूमन मिलती है। आपको लगता है कि हंसराज हंस जो कि सांसद हैं, सूफी गायक, इतने बड़े बीजेपी नेता हैं, वो जब JNU में ऐसे आके बयान देते हैं तो उनको गंभीरता से लेना चाहिए?
देखिए, पूरा चरित्र भाजपा का है कि वो किस तरह से बयान देता है, क्या करता है, वो कुछ कहना चाहता है, वो मोदी का नाम ही उल्टा कर दिया। उसको क्या था कि JNU से MNU बनाना था, वो Narendra Modi की जगह मनेंद्र करके वो कर देगा, कुछ भी कर देगा। दूसरी बात यह है कि JNU एक क्रिटिकल इंस्टीट्यूशन के तौर पे जाना जाता है। मोदी जी जिनका अपना चरित्र ये रहा है कि दो अलग अलग जो इतिहास में लोग रहे हैं उनको भी साथ बिठा के कहते हैं वार्ता किया है और बताते हैं कि फलाना जो, मतलब हिस्टोरिकली जो चीज़ें करेक्ट नहीं हैं, जिसका कोई रिलेवेंस नहीं है, कोई रेशनैलिटी नहीं है, जिसको मतलब एकदम से बकवास कहा जा सकता है, उनके साथ ये चीज़ें एसोसिएटेड हैं। वो चाहते हैं JNU भी वैसा ही हो जाए, यहाँ भी लोग रेशनैलिटी ख़त्म हो जाए यहाँ। और तमाम सारे जितना हमारे पास स्टूडेंट है, चार पांच यूनिवर्सिटी ये बचा हुआ है, उसको भी बर्बाद करके देश का एजुकेशन सिस्टम जो है वो कचड़ा होने की कगार पे है, उसके ऊपर इन दोनों का कोई ध्यान नहीं है। हंसराज हंस उसी भाजपा के हैं जहां समझिए आप किस तरह से सब चीज़ें चलती हैं।
जी बिल्कुल। आप बताइए, आपसे एक चीज़ हम जानना चाहेंगे, बड़ी क्रिटिकल है। जैसे कई लोग देश के अमूमन जो आम नागरिक है, जो काफ़ी कम पढ़े लिखे हैं या जो देश के दूसरे तबके में हैं, उनसे अगर आप पूछते तो JNU का नाम सुनते हुए कहते रहे वहाँ तो एंटी नेशनल बहुत बसते हैं, ऐसा क्यों? और जब हंसराज हंस आके यहाँ पे बयान देते हैं ऐसा कि JNU का नाम ही चेंज करना चाहिए या MNU करना चाहिए या कुछ और करना चाहिए, तो क्या क्या आप लोगों के मन में आता है?
आपने जो सवाल पूछा उसमें दो बातें हैं। एक तो आप जब सवाल पूछ रहे हैं तो वो सिर्फ सवाल नहीं है, वो एक स्टेटमेंट भी है। आप वही बात कह रहे हैं जब कोई आदमी कहता है कि मैं करोड़ों लोगों का ठेकेदारी लेके ये बात कह रहा हूँ, देश में कितने लोगों ने आपको कहा कि एंटी नेशनल है JNU? पहली चीज पहली चीज पहली चीज मैं आपको आंसर दे दूँ, मैं आपको आंसर दे दूँ।
ऐसे कई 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 लोगों के अंदर जो है मत भिन्नता आते हैं।
पहली चीज, पहला चीज जो है कि JNU एंटी नेशनल कभी से नहीं था और ना है। JNU बिल्कुल देश का यूनिवर्सिटी है और हम इस देश के बेटरमेंट के लिए पढ़ रहे हैं और इसी देश के इन्हांसमेंट में हम अपना योगदान देंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, इसको ऐसे समझें, अगर कोई डॉक्टर आपको कोई फोड़ा या घाव हो जाए तो आप अगर बाहर से देखेंगे, if you are a layman, और वो जब ऑपरेशन कर रहा होगा तो आपको ऐसा एहसास होगा कि वो जो है हत्यारा है डॉक्टर, लेकिन नहीं, वो आपका इलाज कर रहा होता है। तो जब हम क्वेश्चन पूछते हैं तो वो इस देश के बेहतरी के लिए, जब हम ये पूछ कहते हैं कि देश में कास्ट सिस्टम है, देश में एजुकेशन की पॉलिसी एकदम से बदतर होती जा रही है, पब्लिक फंडेड इंस्टीट्यूशन जो है वो बढ़ने चाहिए, तो आपको लग चुकी आप इसके सबके खिलाफ हैं। आप कॉरपोरेट्स जो बड़े पूंजीपति हैं, जो जिससे आप फंड लेके चुनाव लड़े थे, आप उनके गुलाम हैं, तो इसलिए आपको उसमें देना है। हेल्थ सेंटर पूरा का पूरा बेच दिया पिछली सरकार ने, ये सरकार एजुकेशन सिस्टम को बेच दे रही है। तो नए लोग जब पढ़ेंगे ही नहीं तो आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा। अब हम कुछ लोग बचे हुए हैं जो आपसे पढ़ते हैं और क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अब जैसे ही क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो ए मैन, मतलब हमारी जुबान जो है वही एंटी नेशनल आपको लगती है, जबकि वो नेशनल है। हम ज़्यादा देशभक्त लोग हैं, हम ज़्यादा इस मुल्क के लोग हैं, हम अपने लोगों के लिए पढ़ रहे हैं, लोगों के बारे में पढ़ रहे हैं और लोगों के लिए क्वेश्चन पूछते हैं। पहला ये आपका पहला पार्ट था। दूसरा पार्ट क्या था आपका, मैं मिस कर रहा हूँ,
Hans Raj Hans यहाँ आते हैं और कहते हैं JNU का नाम चेंज कर देना चाहिए। आप, आपके यहाँ पे आके आप लोग के विचार में क्या आता है कि आपको लगता है कि ऐसे लोग जो है यहाँ पे आके सिर्फ और सिर्फ ऐसी बातें कर जाते हैं?
कर दीजिए। देखिए साहब, Hans Raj Hans को हम एक सूफी सिंगर के तौर पे जानते हैं, वो एक पॉलिटिशियन के तौर पे तो नहीं जानते हैं हम उनको। तो उनके मुंह में जो भी आए, गू गोबर नहीं, बुक बक के चले जाएं। जहां तक बात है यूनिवर्सिटी चेंज करने का नाम, एक्ट से पास हुई थी भारतीय संसद में इस यूनिवर्सिटी का जो भी फाउंडेशन का जो स्टेटमेंट, आपके पास सत्ता है और आप सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन आप नाम अगर चेंज कर देते हैं उसका बेनिफिट क्या होगा? आपने एक नाम ही तो चेंज कर रहे हैं ना, आप इसके सिवाय क्या कुछ कर पा रहे हैं? जैसे अगर आपको करना है तो एक काम करिए, JNU इनकम्पिटेंट हो सकता है, जैसे आपने खुद कहा, आप एक पत्रकार हैं और आप खुद बोल रहे हैं कि देश मानने लगा है कि JNU एंटी नेशनल हो गया है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, तो आपने बोला था ना करोड़ों लोगों को,
मैंने मैंने ये नहीं कहा कि देश मानने लग गया, मैंने मैंने ये कहा है बहुत सारे लोगों को विचार आता है ऐसा, वो ऐसा जो 2000 जो आप जो JNU की जो हरकतें होती हैं, देखिए मेरा विचार क्या है, मैं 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 ये नहीं कहता हूँ, देखिए जी बिल्कुल
नहीं नहीं बहुत सारे नहीं, आपका क्या है, आपका विचार क्या है? नहीं, हरकत, अभी देखिए ये शब्द, हम लोग एक चीज पढ़ते हैं, हम एक चीज पढ़ते हैं the word and world some debate, उसमें जैसे हम पढ़ते हैं कि ई एच कार्ड को हम देखते हैं कि what is history, जब पढ़िएगा तो उसका फर्स्ट चैप्टर शुरू होता है historian and his debate. Historian can not heard, तो हम जब आप बोल रहे हरकतें, कौन सी हरकतें? वी आर ए स्टूडेंट. हम अगर आपको भी क्रिटिक कर रहे हैं, अगर हम आपको भी क्रिटिक कर रहे हैं तो आपको क्रिटिक कर रहे हैं तो इसी वजह से कर रहे हैं कि आपका,
बिल्कुल आ, मैं मैं बिल्कुल हमें भी क्रिटिक कर सकते हैं, आप किसी को भी क्रिटिक कर सकते हैं, बिल्कुल सरकार को भी आप क्रिटिक करते हैं। आपकी बात से भी बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ कि यहाँ से वो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो सरकार से पूछे जाने चाहिए। मैं बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ आपकी बातों से, लेकिन जी बिल्कुल।
हाँ, और सरकार नहीं, हम देश से क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं। हम हम देश में समझते हैं कि ये चीज़ें प्रॉब्लम है। एज ए एकेडमिक्स एकेडमिक्स हमारा ये काम है। अगर हमें अगर इस देश का पैसा हमारे ऊपर खर्च हो रहा है तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम ये पूछें कि हमारी इकोनॉमी डाउनफॉल हो रही है, नहीं किसान सुसाइड कर रहा है, पब्लिक इंस्टीट्यूशंस खत्म हो रहे हैं, हेल्थ सेक्टर खत्म हो चुका है। आप देखिए कल का न्यूज है जहां पे एक महिला सड़क पे उसको प्रसव होना हो गया, उसका उन, उनका प्रसव हो गया।
बिल्कुल ऐसी न्यूज़ कई दफ़े आती है, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल जायज़ है कि यहाँ पे होना चाहिए।
सत्तर वर्षों बाद भी कई दफे आती है।
आप आप बताइए कि जिस प्रकार से JNU में लोग जो है यहाँ पे आते हैं, बीजेपी के सांसद हंसराज हंस यहाँ पे आके ऐसी बातें बोल जाते हैं।
मतलब यही मेरे हिसाब से तो यही शर्म की बात है कि अपना देश सत्तर वर्ष हो चुका है।
आप लोग JNU के स्टूडेंट हैं, आप लोग क्या सोचते हैं JNU को लेकर और हंसराज हंस के इस बयान को लेकर?
मैं तो मतलब जब उन्होंने ये बात बोली तो मैं यहाँ पे था नहीं, मैं उनके प्रोग्राम में आया भी नहीं था। मैं घर पे बैठा था तो मेरे घर से मेरे बोला कि ऐसा ऐसी बात है, बोला कि अच्छी बात है, लेकिन इस बात को समझिए कि JNU का नाम JNU ही क्यों रखा गया। तो आपको इसके लिए जाना पड़ेगा, जवाहरलाल नेहरू की एक मूर्ति लगी वहाँ पर जाइएगा और देखिएगा। तो कुछ विजन्स होते हैं किसी यूनिवर्सिटी के। जवाहरलाल नेहरू के एक विजन्स थे कि यूनिवर्सिटी कैसी हो, यूनिवर्सिटी एक फ्री यूनिवर्सिटी हो, फ्री स्पेस जहाँ पे आप हर बातों को रख सकते हैं, उसका कोई एंटी नेशनल नेशनल नहीं होता है। दूसरी बात ये थी कि वो सोशलिस्ट और सेकुलर हो। तो अगर मोदी जी की ये बात विजन्स हैं तो एक नई यूनिवर्सिटी बनाइए उनके विजन से, हंसराज हंस के विजन से बनाइए या मोदी जी के विजन से बनाइए, और उसका कंपैरिजन करके देख लीजिए कि JNU बेटर है कि मोदी जी बेटर है। आप तो यही कर सकते हैं ना। लेकिन किसी यूनिवर्सिटी को मलाइन करने के लिए या डिसलेजिटिमाइज करने के लिए कुछ भी बोल के तो आप नहीं जा सकते, क्योंकि आप सांसद हैं, आप करोड़ों लोगों का प्रतिनिधित्व करते हैं, आपका एक विजन होना चाहिए कि क्या कर सकते हैं क्या नहीं। तो मेरा ये मानना है। तो मैं हंस सकता हूँ उनके इस बयान पे और कुछ नहीं कह सकता।
मुझे एक बात और कहनी है, मुझे
बिल्कुल बताइए बताइए जी।
देखिए, हम लोगों को जब हम कंपेयर करते हैं ना, तो हम जैसे कि हम कुछ भी पढ़ते हैं, जैसे स्टूडेंट हैं, तो हम ये सोचते हैं कि उस बच्चे का ग्रेड ए प्लस आ रहा है, मेरा अगर ए आ रहा है तो हम ये सोचते हैं कि मेरा ए प्लस कैसे आएगा। देश भी ऐसे ही सोचना चाहिए देश को। हम कंपेयर सी माइनस वाले से नहीं करते हैं। तो आप देखिए कि यूरोप में साढ़े तीन सौ साल साढ़े तीन सौ साल पुरानी यूनिवर्सिटीज़ हैं। हम सत्तर वर्ष पचास साल हुआ इस यूनिवर्सिटी को बने हुए, और आप इसको बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं। एक इंस्टीट्यूशंस को बनने में वर्षों लगता है, तब कोई इंस्टीट्यूशन बनता है जहां पे हाँ हो ही सकता है कि आप, मेरी जो बातें हैं, ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं ये गड़बड़ हो रहा है, जैसा कि करण बोल रहा था कि आप उसको कंपेयर कर लीजिए, कंपेयर कर लीजिए, दो आइडिया चलने दीजिए, कई सारे आइडिया चल रहे हैं। यूएस में सिमिलर प्लेटफॉर्म पे अगर आप देखेंगे तो अलग अलग यूनिवर्सिटीज के अलग अलग वैल्यू सिस्टम है, अलग अलग वो नॉलेज प्रोडक्शन कर रहा है।
JNU अगर खराब नॉलेज प्रोडक्शन कर रहा है तो हम सोशल साइंस में कुछ भी एक तो गलत और सही नहीं होता है। जैसे कि आप देखेंगे कि हमारे संसद में भी एक जो हिस्सा है वो विपक्ष में बैठने वाला हिस्सा है। विपक्ष में बैठने का ये मतलब नहीं है कि वो सरकार की हमेशा से पैर खींचेगा, वो वहां पे बताएगा कि क्या गड़बड़ है। जहां पे हम अंधा होने लगते हैं, मतलब सॉरी टर्म मैंने गलत यूज किया है, I am sorry for that, जहां पे हम बायस्ड होने लगते हैं, इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ कि ये टर्म जो है वो डेमोक्रेटिक टर्म नहीं है। इस वजह से मैं ये बोला कि वो डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं। तो देखिए ये सिखाता है हमें JNU.
जी बिल्कुल, आपकी जो बातें हैं वो काफ़ी लंबी और आपकी शिकायतें भी जायज़ हैं। आप बताइए, जिस प्रकार से हर चीज़ के लिए मोदी को ब्लेम कर दिया जाता है, हंसराज हंस मानते हैं कि अपनी ओपिनियन रखे, तो उसके लिए भी क्या मोदी जी को ब्लेम किया जाना चाहिए या सीधे प्रधानमंत्री को टारगेट किया जाना चाहिए अगर कोई एमपी अपने बयान ऐसे देता है कि JNU का नाम बदल के कुछ और कर देना चाहिए?
देखिए, जैसा कि हमारे दोनों साथियों ने कहा, बहुत अच्छे तरीके से इस बात को रखी। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इस वक्त भाजपा ने बहुत सारे एमपीज़ और एमएलए पाल रखे हैं, ठीक है, और उन्हें भी पता है कि मतलब कि हम लाइमलाइट में नहीं रह सकते हैं। जैसे कि कश्मीर में आसिफा के साथ रेप होता है और उसके बचाव के लिए लोग कश्मीर में वहाँ के जो भाजपा के कार्यकर्ता हैं वो लोग झंडा लेकर के निकलते हैं, ठीक है, लेकिन इस पर कोई भी भाजपा का एमएलए या कोई भी भाजपा का एमपी बोलने के लिए तैयार नहीं होता है। इसलिए नहीं बोलता है कि वो जानता है कि अगर हम इस पर बोलेंगे तो हम पार्टी की तरफ से निष्कासित कर दिए जाएंगे, अगर हम बोलेंगे तो हमको पार्टी की तरफ से निकाल दिया जाएगा, अगर हम बोलेंगे तो हमको पार्टी के लिए हमेशा से हमेशा, हमेशा के लिए निकाल दिया जाएगा। लेकिन अगर वही कोई अंड शंड बयान देते हैं, बेकार से बयान देते हैं, जैसे JNU को या क्या बोलते हैं कि हिंदुस्तान के झंडे को न मान करके हमें क्या बोलते हैं कि आरएसएस के लगा लाए हुए झंडे को मानना चाहिए, वो लाइमलाइट में आ जाएंगे। तो ये भाजपा के एमपीज और जो एमएलए हैं वो सिर्फ और सिर्फ यही चाह रहे हैं कि हम लाइमलाइट में बने रहें, इसलिए उन्हें उनके मन में जो कुछ भी आ रहा है, उनकी जुबान पर जो भी बात आ रही है, बिना सोचे समझे बोल दे रहे हैं। यही
आपके इस सवाल का एक जवाब मैं भी दे दूं कि आपने कहा कि हर बातों का ब्लेम मोदी को किया जाना चाहिए कि नहीं, तो अगर आप जब सारी चीज़ों का क्रेडिट उनको देंगे कि ये किया डिमोनेटाइजेशन तो मोदी ने किया, तीन सौ सत्तर हटा तो मोदी ने किया, तो फिर तो गाली भी आप ही को खानी पड़ेगी। क्योंकि क्रेडिट लीजिएगा तो गाली भी लेना पड़ेगा आपको, सिर्फ क्रेडिट लेके आप बच नहीं सकते हैं।
देश में देश में जितने भी अच्छे काम होते हैं तो उनके एमपीज और एमएलए जो है एकदम डंका पीटने लगते हैं, ढिढोरा पीटने लगते हैं कि अरे मोदी जी ने ये कर दिया, अरे मोदी जी ने वो कर दिया। लेकिन जब भी कोई बुरी चीज़ उन्हीं की पार्टी की तरफ से, सत्ताधारियों की तरफ से या उनके एमपीज की तरफ से, एमएलए की तरफ से होता है तो बोलते हैं हर चीज़ में मोदी को ब्लेम कर रहे हैं। अच्छा काम हो तो आप ले लें, बुरे काम हो तो मोदी जी उससे दूर हैं।
जी बिल्कुल, बुरे काम हो तो उससे दूर नहीं रह सकते, जाहिर सी बात है।
ये कैसा चलेगा भाई?
अब देखिए हंसराज हंस के बयान को आप कैसे देखते हैं, JNU का नाम बदला जाना चाहिए कि नहीं?
जी, मुझे लगता है कि इस सब बातों को छोड़कर अगर हम ध्यान दें कि मगध यूनिवर्सिटी में आज भी चार साल में बीए कंप्लीट होता है, पाँच साल में बीए कंप्लीट होता है, तो आपको उस जगह पे ध्यान देना चाहिए। बिहार के कहीं पीछे से गांव में शिक्षा पहुंची है कि नहीं पहुंची है, पॉलिसी मेकर को चाहिए कि उस पर ध्यान दें, ना कि ये सब लाइमलाइट वाले आने के लिए कोई बयानबाजी कर दे।
जी बिल्कुल, तो जाहिर सी बात है कि जिस प्रकार से Hans Raj Hans JNU कैंपस में आते हैं और यहाँ पे एक कार्यक्रम के दौरान वो कहते हैं कि JNU का नाम बदल देना चाहिए, MNU कर देना चाहिए। हालांकि उन्होंने MNU को नहीं किया कि MNU का फुल फॉर्म क्या होगा, क्या कुछ उसका नाम रखा जाएगा, लेकिन जब हमने यहाँ के छात्रों से बात की तो सभी का यही कहना था कि जिस प्रकार से भारत के अंदर शिक्षा व्यवस्था है उसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है, ना कि JNU का नाम बदले जाने की ज़रूरत है। अगर आपको JNU में कुछ बेहतर करना है तो JNU जैसे ही कोई एक यूनिवर्सिटी खोलिए जहां पे गरीब बच्चा पढ़ सके और उनकी जो है शिक्षा पूरी हो सके। जाहिर सी बात है कि JNU एक ऐसा विश्वविद्यालय है जहाँ पे तमाम सारे गरीब छात्र यहाँ पे पढ़ते हैं। यहाँ की फ़ीस इतनी सस्ती है कि हर कोई आसानी से दे सकता है। इसके अलावा यहाँ की जो शिक्षा है वो इतनी उच्च है कि हर कोई पढ़ना यहाँ चाहता है और हर किसी का सपना होता है JNU जैसे विश्वविद्यालय में पढ़ना। आज भी ये भारत की नंबर वन यूनिवर्सिटी है और सभी का यही कहना है कि JNU को JNU ही बने रहने देना चाहिए। दूसरी यूनिवर्सिटी आप खोलिए, बशर्ते उसका नाम कुछ भी हो, और उसको आप JNU के कंपेरिजन में खड़ा करिए, तब माना जाएगा कि आपने कुछ बेहतर किया। कैमरा दीपक के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा ट्विटर हैंडल है twitter.com/abpganga।